हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि Russia की तरफ से भारत को सबसे ज्यादा अत्याधुनिक हथियारों का Offer किया जाता है। इवन Russia ऐसे भी कुछ हथियार भारत को देता है जो दुनिया में किसी और देश को नहीं देता है। और ऐसा ही एक मिसाल कायम करते हुए हाल ही में Russia की तरफ से भारत को एक और नया अत्याधुनिक Tosochka नामक हैवी व्हीकल जिसमें अनगाइडेड रॉकेट माउंटेड रहता है उसका Offer किया गया। Russia के मुताबिक भारत इन हथियारों का इस्तेमाल करते हुए अपने फोर्टिफाइड टारगेटों को प्रोटेक्ट कर पाएगा, जबकि पाकिस्तान जैसे देशों के तरफ से भारत के अंदर जो आतंकी गतिविधि बढ़ाने के लिए आतंकियों का घुसपैठ कराया जाता है उन्हें भी भारी भरकम फायर पावर के साथ बॉर्डर में ही ध्वस्त कर पाएगा। T O S one heavy flamethrower एक Soviet यूनियन के द्वारा बनाया हुआ 220 मिलीमीटर के 30 बैरल या फिर 24 बैरल का multi rocket launcher है, जिसे T-72 के chassis के ऊपर एक thermobaric we@pon द्वारा डिजाइन किया गया है। इन हथियारों को खास करके ओपन ग्राउंड और माउंटेड एरिया में fortification को सेव करने के लिए डिजाइन और डेवलप किया गया था। इन हथियारों के मदद से हैवी फायर पावर के बदौलत ground troops, light armoured vehicle और ट्रांसपोर्टों को भी ध्वस्त किया जा सकता है। Russia के मुताबिक भारत इन हथियारों को हैवी माउंटेड एरिया में दुश्मन के ठिकानों को ध्वस्त करने के साथ साथ दुश्मन के फोर्टिफाइड कॉलमों को भी ध्वस्त कर सकता है, जबकि इसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल भारत द्वारा किया जाना पॉसिबल होगा जहां पे पाकिस्तान द्वारा आए दिन घुसपैठ का कोशिश किया जाता है। इन हथियारों का एक वर्जन को BM-1 बताया जाता है जो एक टोटली Combat Vehicle है, जिसे T-72A chassis के ऊपर एक rotatory multi barrel rocket launcher द्वारा डिजाइन किया गया है, जो 360 डिग्री में घूम सकता है और इसमें करीबन 24 रॉकेट रह सकता है। इन 24 रॉकेटों को 6 से 12 सेकंड के अंदर लॉन्च किया जा सकता है और ये किसी भी बड़ा क्षेत्रों को पूरा पूरी ध्वस्त कर सकता है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इस रॉकेट लॉन्चर में रॉकेटों के अलावा एक fire control system, ballistic computer, aiming sight और one D fourteen laser range finder भी लगा हुआ होता है, जो हथियारों का एक्यूरेसी और हथियारों का परफॉर्मेंस को बाकी अनगाइडेड रॉकेटों की तुलना में काफी बेहतरीन बनाता है। इन हथियारों का स्पेसिफिकेशन को देखें तो एक स्टैंडर्ड हथियार में T K N three A commander sight, G P K fifty nine navigation system, R one six three fifty U radio station, nine zero two G smoke grenade launcher जिसमें अलग अलग 4 बैरल्स रहता है, जबकि इसके अलावा टॉस वन ए रॉकेट का इस्तेमाल किया जाता है। ओरिजिनल रॉकेट का रेंज करीबन 2700 मीटर था, जबकि इसका इम्प्रूव वर्जन जो भारत को Offer किया गया है इसका रेंज करीबन 6 किलोमीटर है। कई कई जगह में दावा ये भी किया जाता है कि इम्प्रूव वर्जन का रेंज असल में 12 किलोमीटर है, जिसे 6 किलोमीटर ही बताया जाता है। तो कुल मिला के Russia की तरफ से भारत को जो हथियार का Offer किया गया है ये Line of control में एक बेहतरीन हथियार साबित हो सकता है, लेकिन भारत की तरफ से भी पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर के हिसाब से अपना ही खुद का एक रॉकेट लॉन्चर को डेवलप कर लिया गया है और अगर जरूरत पड़ेगा तो भारत इसके ही बेस पे शॉर्ट रेंज का मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चरों का डेवलपमेंट कर सकता है, जो पाकिस्तान को बॉर्डर में ध्वस्त करने के लिए काफी होगा। तो दोस्तों, Russia की तरफ से भारत को जो हथियार का Offer किया गया है वो इमीडिएट बेस पे भारत के लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है, लेकिन मेरा मानना यह है कि भारत की तरफ से इन हथियारों को खुद से ही डेवलप करना संभव है और जरूरत पड़ा तो भारत खुद से ही इन हथियारों को डेवलप कर पाएगा। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत को Russia का इस Offer को स्वीकार करते हुए हथियारों को खरीदना चाहिए या खुद का ही जरूरत को देखते हुए अपना हथियारों को डेवलप करना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही साथ वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक में सपोर्ट कीजिए। और अगर आप लोग डेली Defence Update देखना चाहते हैं तो मेरा दूसरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और सिंपली यूट्यूब में ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट सर्च करके भी आप उसे देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले। जय हिंद।